Friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं टू कलर्स का एक डिज़ाइन। ये देखिए, ये बॉर्डर और ये मैंने फंदे आपको पहले ही वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ। तो आज हम एक पैटर्न बनाने जा रहे हैं जो टू कलर्स का होगा और बड़ा ही प्यारा पैटर्न ये बनकर आएगा और आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हो। सिर्फ टू कलर्स का पैटर्न और टू रो का ही, बल्कि टू टू फंदों पर ही ये बन के आएगा। चलो फिर बनाते हैं टू रो टू फंदे और टू कलर्स का पैटर्न। पहले फंदे को हम स्टिच करेंगे, इसके बाद क्योंकि ये दो फंदों का पैटर्न है तो ए वन और टू, दो फंदे छोड़कर तीसरे फंदे में हम ऐसे सिलाई को डालेंगे और ऐसे एक, ये देखिए यहाँ पे बल डालेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए हमने एक फंदा इंक्रीज किया और एक फंदा डिक्रीज कर दिया और जो बल डाला वो फंदा हमारा एक्स्ट्रा हो गया। मीन्स कि हमने दो में से तीन फंदे बना लिए। फिर देखिए फर्स्ट और सेकंड फंदा, फर्स्ट और सेकंड फंदा छोड़कर सेकंड और थर्ड के में जो गैप है वहां पे हमने ऐसे सिलाई को डाला, इसके ऊपर ऐसे हमने धागे को लिया और ऐसे करके धीरे से यहाँ से हमने एक फंदा बना के डाल लिया। ये हमारा एक फंदा हो गया। इसके बाद हमने इसी सिलाई पे इसी थ्रेड से ये देखिए एक बल डाला, एक और दो फंदे हो गए। और ये जो हमारे दो फंदे थे इन दोनों को हमने बैक लूप से बुन लिया और दो का हमने एक कर दिया। दोनों को इकट्ठा हमने बुनना, पर बुनना बैक लूप से ऐसे दो का एक कर देना। ये देखिए ऐसे। फिर देखिए फर्स्ट एक और दो फंदे, दो फंदों के बाद हमने सिलाई को ऐसे डालना है और डाल के यहाँ से एक फंदे को ऐसे उठा लेना है। इसके बाद दूसरा फंदा हमने ऐसे बना लेना है और फिर ये जो हमारे दो फंदे हैं दोनों में पीछे से बैक लूप से दोनों का हमने ऐसे दो का एक कर देना। ये देखिए ऐसे ही हमारा पैटर्न बन जाएगा। मैं आपको बहुत धीरे धीरे बता रही हूँ, एक बार फिर देखिए। फर्स्ट और सेकंड फंदे के बाद हमने यहाँ से ये इस गैप में से सिलाई को डाला, ऐसे हमने धागे को घुमाया और एक फंदे को ऐसे बना लिया। एक फंदा बनाने के बाद दूसरा फंदा हमने ऐसे सिलाई के ऊपर बल डाल के बना लिया और ये दो फंदे जो हमारे थे दोनों को हमने ऐसे बैक लूप से ही दोनों का एक कर दिया। दो में से हमारे ये तीन फंदे बनकर आ गए। ये फर्स्ट रो पूरी की पूरी हमने ऐसे ही डाल लेनी है और कुछ भी नहीं करना। ये देखिए ऐसे फिर हमने बैक लूप से दो का एक कर दिया। तो पूरी रो मैं ऐसे ही डाल लेती हूँ। फिर हम अपनी उल्टी रो पे सेकंड रो पैटर्न की उल्टी रो पे मिलते हैं। बस टू टू रोज का और टू टू फंदों का ही हमारा ये पैटर्न है। अब हम आगे पैटर्न की सेकंड रो उल्टी सिलाई पे, ये देखिए फर्स्ट फंदे को हमने, ये हमारा एक्स्ट्रा वाला फंदा है, इसको हमने सीधा निट कर लेना, सीधा निट कर लेंगे या आप ऐसे उतार लो, धागे को पीछे ही रहने दोगे। इसके बाद ये देखिए हमारे ये फंदों में से ये देखिए जो हमारा फंदा सबसे आगे आ रहा है ये वाला, ये हमारे तीन फंदे थे ना, इसमें से ये देखिए ये वाला, इसको हमने ऐसे इसके ऊपर से उतार के ऐसे ले आना और ये फंदा हमारा ऐसे ही रहेगा। इसके बाद हमने इन धागे को आगे ले आना और ये दो का एक कर देना। देखिए धागे को फिर हम ऐसे पीछे ले जाएंगे। ये देखिए, ये, ये देखिए इस फंदे में आपको ये दिखाई दे रहा है, ये वाला फंदा हमारा जो, ये देखिए जो हम यहाँ से उठा के लेके गए थे, इसको हम ऐसे ले आएंगे इधर लाके इसको ऐसे ही रहने देंगे, मतलब इसको हम निट नहीं कर रहे, इसको स्टिच कर रहे हैं। और ये देखिए हमारा जो थ्रेड था पीछे की तरफ, उसको हमने ऐसे घुमा के आगे ले आए और ये दो फंदों को हमने उल्टा निट कर दिया। फिर हमने धागे को पीछे किया, पीछे करने के बाद ये वाला फंदा जो हमारा, ये देखिए आप जब सिलाई डालोगे आपकी सिलाई में अपने आप ही आ जाएगा। इसको हमने ऐसे ले आना, स्टिच कर लेना और ये वाले फंदे को हमने ऐसे धागे को ऐसे ले आना और ये दो का हमने एक कर देना। बस यही टू रोज है हमारे पैटर्न की। फिर देखिए धागे को हमने पीछे करना है, ये हमारा फंदा आ गया, इसको ये देखिए इसको हमने ऐसे उतार के ले आना, इसको हम स्टिच करेंगे, इसको निट नहीं करेंगे। ये हमारा धागा पीछे हमने जो किया था इस फंदे पे से घुमा के हमने आगे ले आना और ये दो फंदों को हमने उल्टा निट कर देना। ये हमारे पैटर्न की सेकंड रो। फिर देखिए हमने धागे को पीछे किया, इस फंदे को ऐसे उतार के इधर ले आए, इसको बिना बुने रहने देना, धागे को आगे करके दो का एक कर लेना। फिर हम धागे को पीछे ले जाएंगे और ये देखिए इसको हमने ये वाला जो हमारा फंदा है इसको हमने ऐसे उतार के आगे ले आना है। इसको हमने स्टिच करना है, इसको हमने निट नहीं करना है, स्टिच ही रखेंगे इसको हमने। ये देखिए इसके बाद हमने धागे को आगे ले आना और दो का एक कर देना। ये रो हमने पूरी ऐसे ही डाल लेनी है। ये रो डाल के फिर हम मैं आगे आपको फिर बताती हूँ। ये हमारे हमने दो रो डाली। इसके बाद जो हमारी अगली रो होगी इसको हमने ऐसे ही, ये देखिए पूरी की पूरी हमने सीधी निट कर लेनी है, कुछ भी नहीं करना, पूरी रो हमने ऐसे ही सीधी निट कर लेनी है। बस ये टू रो हमारे पैटर्न के थे। अभी टू रो हमने प्लेन सीधी सीधी और उल्टी को उल्टी निट कर लेना है। ये पूरी हम सीधी निट कर लेंगे, अगली रो हम पूरी उल्टी निट कर लेंगे। उसके बाद हमने अगला थ्रेड, अगला जो कलर लगाना वो लगा लेना और उसके साथ फिर हमने ऐसे ही निट कर लेना। तो ये मैं पूरा निट करके फिर हम अगला कलर लगा के देखते हैं कि हमने इसको कैसे बनाना है, क्योंकि ये जो रो है इसको हमने पूरी सीधी निट कर लेना और जो अगली रो है उसको हमने पूरा उल्टा निट कर लेना। इन टू रो में हमने कुछ भी नहीं करना।
तो ये इन टू रो के बाद फिर हम मिलते हैं और आगे हम फिर पैटर्न को बनाएँगे। आप इसको एक कलर में भी बना सकते हो। अगर आपने एक कलर में बनाया तो बस आपने यही फोर रो रिपीट करते जाना है। पर अगर आप इसको टू कलर्स में बनाने जा रहे हो तो हमने क्या करना, अगला थ्रेड लगा लेना। ये देखिए मैं अगला वाइट लगा रही हूँ। लगाने के बाद हमने ये देखिए सेम ऐसे ही फोर रो वाइट कलर से डाल लेनी है। फर्स्ट फंदे को हम सीधा निट करेंगे, उसके बाद हमने दो फंदों के बाद यहाँ पे सिलाई डाल के एक फंदा बनाएँगे और ऐसे ये देखिए टू कलर्स में इसकी लुक ज़्यादा अच्छी आती है। तो इसलिए आप ट्राई कीजिए कि इसको टू कलर्स में बनाइए, वन और टू। उसके बाद ये देखिए ऐसे जैसे हमने ऐसे ही हमने फिर फोर रो ऐसे ही रिपीट कर लेनी है। और ऐसे ही हमने ये ये टू टू फंदों पे ऐसे ही इसको हमने डालते जाना है। ये देखिए इसमें से फिर हमने ये देखिए फिर थ्रेड को ऐसे ऊपर से ले लिया और ये देखिए फिर हमने दो का एक कर दिया। बस ऐसे फिर हम फोर रो डाल लेंगे और ऐसे ही मैं थोड़ा सा पैटर्न इसको बना लेती हूँ। फिर देखो आप इसकी लुक कितनी प्यारी और बड़ा ही अच्छा सा पैटर्न, अलग सा पैटर्न ये बन के आएगा। ये हमारे पैटर्न की फाइनल लुक है। ये देखिए पैटर्न बनने के बाद ऐसा लगेगा, बड़ा ही प्यारा सा ये देखिए पैटर्न आ रहा है। ये टू कलर्स में देखिए कितना उठ के आ रहा है। मैंने ब्लू और वाइट में बुना है, आप अपने पसंद के किसी भी कलर्स में इसको बना सकते हो। ये देखिए इसकी फ्रंट साइड है, ये इसकी बैक साइड है। ये देखिए, ये देखिए ये जो हमने फंदे डाले थे कल ये वाले हो गए और इसके ऊपर ये देखिए हमने बॉर्डर डाला है अलग तरह के और इसके ऊपर हमने ये देखिए ये पैटर्न निट किया है। तो मैंने इसको डाला है कार्डिगन के लिए, लेडीज़ कार्डिगन, बच्चों के किसी प्रोजेक्ट पे आप इसको डाल सकते हो, सभी पे ये अच्छा लगेगा। और ये देखिए बिल्कुल ये ना ऊपर से ऐसे उभर उभर के ये देखिए आ रहा है, ये देखिए, ये देखिए एक के ऊपर एक ऐसे लाइंस बन रही हैं, इस लाइन के ऊपर ये, इस लाइन के ऊपर ये, इस लाइन के ऊपर ये, इस लाइन के ऊपर ये देखिए। इसलिए इस पैटर्न की जब इसको पूरे आप प्रोजेक्ट में डालोगे तो बड़ी ही अलग सी आपके प्रोजेक्ट की लुक आएगी। तो प्लीज़ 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 आप इसको एक बार डाल के ज़रूर देखिए, आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। तो फिर मिलते हैं कल एक, एक नई वीडियो के साथ, उसमें हम एक नया अलग सा पैटर्न सीखेंगे या कुछ और फंदे डालना सीखेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।